नमस्कार, मैं हूं Amit Katoch. Welcome to HP Amit education. Himachal Pradesh public service commission से डाटाबेस क्वेश्चन ज़्यादा पूछे जा रहे हैं। क्लास सी की रिक्रूटमेंट में हम बात करें तो पीजीटी कैडर में हाल ही में एग्जाम्स चले हैं, जिसमें HPGK में भी डाटाबेस क्वेश्चन ज़्यादा पूछे जा रहे हैं और नेशनल इंटरनेशनल अफेयर्स में भी वैसे ही क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। economy survey 2023-24 जो कि हिमाचल प्रदेश से रिलेटेड है, उसमें कुछ ओवरऑल भी डाटा दिया गया है। इसमें बताया गया है कि जो वर्ल्ड लेवल पे ग्रोथ रेट की रिपोर्ट्स आती हैं तो उसमें वर्ल्ड का, चाइना का और इंडिया का क्या-क्या इसमें परसेंटेज है वो यहाँ पर मेंशन किया है। चाइना से भी एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया है और इंडिया से भी एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया है। तो आप यहाँ पर देखें नीचे जो सोर्स वो भी मेंशन किए हैं कि कहाँ कहाँ से ये रिपोर्ट्स हैं और कब की जो है ये रिपोर्ट्स दी गई हैं। इन रिपोर्ट्स में जो इकोनॉमिक ग्रोथ है वर्ल्ड की, चाइना की और इंडिया की, वो यहाँ पर मेंशन करी है। वर्ल्ड की भी आप देखें 2022, 23, 24 और चाइना के भी सेम और इंडिया की भी सेम 2022 से लेकर 2024 के बीच में यहाँ पर बताई गई हैं। सबसे पहले IMF, जिसे हम बोलते हैं international monetary fund, world level पे ये बड़ा बैंक है। इनके द्वारा जो है world economic outlook report हर साल जो है वो यहाँ पर दी जाती है। इसमें 2024 में इंडिया की 6.3% जो ग्रोथ रेट बताई गई है और जो लास्ट ईयर था उसमें भी 6.3% ही ग्रोथ यहाँ पर बताई थी। चाइना की आप देखें, चाइना की एग्जाम में पूछी गई है, IMF से 4.2% चाइना की ग्रोथ 2024 में बताई है और लास्ट ईयर में 5% जो है ये ग्रोथ थी। और ओवरऑल वर्ल्ड, ओवरऑल वर्ल्ड की जब हम बात करते हैं तो इसमें कुछ डेवलपिंग कंट्रीज़ होती हैं, कुछ डेवलप कंट्रीज़ होती हैं, कुछ अंडर डेवलप कंट्रीज़ होती हैं। इसलिए ओवरऑल जो 2024 में पूरे वर्ल्ड की ग्रोथ रेट है वो 2.9% है और लास्ट ईयर की हम बात करें 2023 की तो 3% जो है ये IMF के द्वारा बताई गई है। इनके साथ साथ WORLD BANK, WORLD BANK के द्वारा भी यहाँ पर जैसे ग्लोबल इकोनॉमिक प्रोस्पेक्ट्स करके जो उनकी रिपोर्ट्स आती हैं, उन्होंने डाटा जनवरी 2024 तक ये लिया है, जिसमें 2024 का जो अनुमान है लगभग 6.4% WORLD BANK के अनुमान है इकोनॉमिक ग्रोथ का, जो कि लास्ट ईयर में 6.3% था। सभी का IMF, WORLD BANK, OECD, इन सभी का दो हज़ार ती-, दो हज़ार तेईस में 6.3% की ग्रोथ का जो है वो अनुमान था। WORLD BANK ने इंडिया की जो ग्रोथ है 2024 में 6.4% और चाइना की 4.5% और पूरे वर्ल्ड की 2.4% जो बताई है। आप 2024 का डाटा ध्यान में रखें। चाइना का देखो आप 4 पॉइंट समथिंग वैल्यू दी है और इंडिया की 6 पॉइंट समथिंग वैल्यू यहाँ पर दी है। तो WORLD BANK और IMF दोनों में थोड़ा सा माइनर सा डिफरेंस है, दोनों आप यहाँ पर नोट डाउन कर सकते हैं। नेक्स्ट, OECD जिसे हम बोलते हैं organisation for economic cooperation and development, इनके द्वारा भी इकोनॉमिक आउटलुक रिपोर्ट आई है 2023 में। इसमें भी उन्होंने सारा ही अनुमान ये बताया है। इसमें इंडिया की ग्रोथ 6.1 परसेंट बताई है 2023 में ये 6.3 परसेंट थी और चाइना की 4.7 परसेंट और 2023 में 5.2 परसेंट और ओवरऑल वर्ल्ड की 2.7 इन्होंने ग्रोथ रेट बताई है और जो लास्ट ईयर थी वो 2.9 परसेंट थी। नेक्स्ट नेक्स्ट जो स्लाइड है इसमें कांस्टेंट प्राइस के ऊपर, कांस्टेंट प्राइस में जो हम बेस ईयर लेते हैं 2011 बार का जो हमारा बेस ईयर रहता है, इसमें कंपैरिजन बताया है ग्रोथ रेट का जीडीपी और जीएसडीपी, ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट जो कि हम पूरे इंडिया के अकॉर्डिंग लेते हैं, और जीएसडीपी मीन्स कि ग्रॉस स्टेट डोमेस्टिक प्रोडक्ट, घरेलू सीमा के अंतर्गत जो भी उत्पादन होता है उसकी ग्रोथ रेट का चार्ट पूरा आपको यहाँ पर 2012-13 से लेकर 2023-24 तक जो मेंशन किया है। यहाँ से भी एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। ये एनएसओ का डाटा है जो कि ऑथराइज इंडिया की जो एक ऑर्गेनाइजेशन यहाँ पर है। यहाँ पे जो रेड कलर इंडिकेट किया है वो इंडिया का है और जो ब्लू कलर इंडिकेट किया है वो हिमाचल प्रदेश का है। कोविड के टाइम पीरियड में 2020-21 में देखें तो नेगेटिव ग्रोथ रेट पूरे देश की थी, जिसमें हम देश के अकॉर्डिंग देखें तो नेगेटिव 5.8 परसेंट थी और हिमाचल की माइनस 4.3 परसेंट थी। उसके आगे देखें तो 2021-22 में ये ग्रोथ ऊपर की तरफ हुई है, यहाँ पर बी शेप आपको दिख रही है। इसमें इंडिया की भी ग्रोथ रेट इंक्रीज़ हुई है और हिमाचल की भी ग्रोथ रेट यहाँ पर इंक्रीज़ हुई है। यहाँ पर आपको जो 2021 और 22 का डाटा दिया है उसमें जो इंडिया की ग्रोथ है वो 9.1 परसेंट और हिमाचल की 7.6 परसेंट दी है। जो नेक्स्ट इकोनॉमिक सर्वे की रिपोर्ट आई है 2022-23 में, इसमें हिमाचल की 6.9 परसेंट ये डाटा भी इंपॉर्टेंट है और हिमाचल और देश की 7.2 परसेंट जो है यहाँ पर ग्रोथ रेट बताई है। और जो हाल ही में इकोनॉमिक सर्वे की रिपोर्ट आई है उसमें हिमाचल की 7.1 परसेंट कॉन्स्टेंट प्राइस के ऊपर ग्रोथ रेट है और इंडिया की 7.3 परसेंट जो है वो कॉन्स्टेंट प्राइस के ऊपर ग्रोथ रेट है। ज़्यादातर ग्रोथ रेट विकास दर कॉन्स्टेंट प्राइस के ऊपर ही पूछी जाती है, तो उस नज़रिए से ये जो डाटा ये इम्पोर्टेंट है। नेक्स्ट इसमें growth rate of Indian economy sector wise बताई है। प्राइमरी सेक्टर, सेकेंडरी सेक्टर और टर्शियरी सेक्टर, तीन सेक्टर हमारे इकोनॉमी के रहते हैं। प्राइमरी सेक्टर में एग्रीकल्चर आता है, सेकेंडरी सेक्टर में जो इंडस्ट्रियल वर्क वो इसमें होता है, विनिर्माण के कार्य होते हैं, और टर्शियरी सेक्टर एक तरह का सर्विस सेक्टर होता है, सेवा क्षेत्र होता है। 2021 22, 22 23 और 23 24 लास्ट तीन ईयर का डाटा यहाँ पर दिया है। मेन अपना याद रखना है कि 2023-24 की जो इकोनॉमिक रिपोर्ट है उसमें इंडियन इकोनॉमी की सेक्टर वाइज ग्रोथ रेट कितनी है, तो ये आपको कांस्टेंट प्राइस के ऊपर ग्रोथ रेट एस्टिमेट बताई है, जिसमें प्राइमरी सेक्टर की 2.6 परसेंट जो कि लास्ट 2022-23 के इकोनॉमिक सर्वे के अकॉर्डिंग 4 परसेंट थी, और जो सेकंड सेक्टर है उसकी सेवन पॉइंट नाइन परसेंट और जो थर्ड सेक्टर है, सर्विस सेक्टर है, उसकी सेवन पॉइंट सेवन परसेंट यहाँ पर economic survey 2023-24 में एस्टिमेटेड बताई है। और लास्ट जो रिपोर्ट 2022-23 की है उसका भी आप कंपैरिजन कर सकते हैं, तो यहाँ पर उनका भी डाटा आपको दिया है। जो सेकंड सेक्टर है उसमें ग्रोथ रेट काफ़ी बताई है, जैसे पहले 4.4% थी और अभी इंक्रीज होकर 7.9% हो गई है। बाकी जो फर्स्ट सेक्टर और थर्ड सेक्टर इसमें यहाँ पर डिक्लाइन आपको दिख रहा होगा, यहाँ पर मेंशन किया है। बाकी हिमाचल प्रदेश से संबंधित हम ऑलरेडी पहले भी आपको अपडेट कर चुके हैं कि हिमाचल प्रदेश की ग्रोथ रेट क्या है कांस्टेंट प्राइस के ऊपर और करंट प्राइस के ऊपर। वो डाटा ऑलरेडी आपको हमने पहले प्रोवाइड करवाया है, उन सभी का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। धन्यवाद।